Hello friends, welcome back to your YouTube channel Carryexam. Today is my topic current affairs top 10 question, all competitive exam like SSC, Bank, Railway, Group D, also entrance exam, UP BEd. चलिए बिना देर किए हुए हम पहुंचते हैं अपने टॉपिक की तरफ। सबसे पहले क्वेश्चन, हाल ही में हाल ही में विश्व के क्षय रोग दिवस कब मनाया गया? ठीक है, तो आपका आंसर क्या होगा? 24 मार्च। अच्छा, एक क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है, 22 मार्च को क्या मनाया जाता है? तो विश्व जल दिवस। और 21 मार्च को अगर पूछता है तो 21 मार्च को आपका वर्ल्ड फॉरेस्ट डे मनाया जाता है। ठीक है, और मैं जैसे फिर से रिकॉल कर दे रहा हूँ, कल मैं आपको पिछली वीडियो में आपको मैं बता रखा था, फिर से रिकॉल करते हैं। 21 मार्च को फॉरेस्ट डे मनाया जाता है, वर्ल्ड फॉरेस्ट डे मनाया जाता है। ठीक है, 20 मार्च को वर्ल्ड स्पैरो डे या हैप्पीनेस, जैसे हम कह सकते हैं खुशी दिवस भी मनाया जाता है। 15 मार्च को वर्ल्ड कंज्यूमर राइट डे। ठीक है, अब 22 मार्च को विश्व जल दिवस। 23 मार्च को क्या मनाया जाता है? 23 मार्च को आपका ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ठीक है, अब हम बात करते हैं 24 मार्च का, तो 24 मार्च को वर्ल्ड टीबी डे मनाया जाता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ चलते हैं। हाल ही में मुस्लिम देशों के हाल ही में मुस्लिम देशों के समक्ष आने वाली चुनौतियों पर चर्चा के लिए इस्लामी सहयोग संगठन की बैठक कहाँ हुई है? सबसे पहला option A Afghanistan, option B Turkmenistan, option C Pakistan, option D इनमें से कोई नहीं। तो आपका option C is the right answer. Pakistan में चुनौतियों पर चर्चा के लिए इस्लामियों के सहयोग संगठन ने बैठक की है। ठीक है, पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद है, वहाँ की मुद्रा रुपया है। ठीक है, प्रधानमंत्री इस समय कौन है? इमरान खान है। ठीक है, और राष्ट्रपति आरिफ अल्वी हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड, हाल ही में वर्ष 2022 के लिए एबल पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? Francis, option A Francis Carey, option B Dennis Parnell, option C Mohammad Raza Masumi, option D इनमें से कोई नहीं। तो आपका आंसर क्या होगा ये आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ठीक है, लेटेस्ट क्वेश्चन है, इसके लिए आप पे ऊपर छोड़ दिया जाता है, कमेंट बॉक्स में सभी कमेंट करें। ठीक है, और कल के वीडियो में इसके आंसर आपको जरूर प्रोवाइड की जाएगी। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, हाल ही में नाइट फ्रैंक द्वारा जारी global home price index Q four zero two है, मतलब 2021 में किन शीर्ष पर रहा, कौन शीर्ष पर रहा? ठीक है, तो option A is Australia, option B is Option B is a New Zealand, option C is a तुर्किस्तान तुर्की और ऑप्शन डी इज़ इनमें से कोई नहीं। आपका आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी तुर्की। कौन होगा? तुर्की। ठीक है, सेकंड पे कौन था? तो सेकंड पे न्यूजीलैंड, फोर्थ पे चेक रिपब्लिक और सब भारत पे अभी भारत पर कौन सा स्थान है? तो भारत का स्थान फिफ्टी वनवा स्थान है। ठीक है, फिफ्टी वनवे स्थान पे है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरह चढ़ते हैं। हाल ही में बंगाल फ़िल्म इंडस्ट्री के में के किस शामिल अभिनेता का निधन हुआ है? ठीक है, जो हाल ही में बंगाल फ़िल्म इंडस्ट्री के किस फ़िल्म अभिनेता का निधन हुआ है? पहला रोमन घोष, दूसरा अभिषेक चटर्जी, तीसरा आपका सुरेंद्र अरविंद, इनमें से कोई नहीं। तो आपका आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी अभिषेक चटर्जी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ बढ़ते हैं। हाल ही में विक्टोरिया मेमोरियल हॉल में, ठीक है, गैलरी उद्घाटन किसने किया? तो सबसे पहले option A Narendra Modi, option B Ramnath Kovind, option C M K Venkaiah Naidu, इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन ए श्री नरेंद्र मोदी जी ने किया था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में भारत के किस नेशनल पार्क में अफ्रीका को बोमो तकनीकी का प्रयोग हुआ है? ठीक है, बायो तकनीकी का प्रयोग हुआ है। तो सबसे पहले option A Gir national park, option B Kaziranga national park, option D Keoladeo national park और इनमें से कोई नहीं। तो आपका आंसर क्या होगा? गिर नेशनल पार्क। ठीक है, option A is a right answer. अच्छा, केवला जो है, केवला देव नेशनल पार्क कहाँ पर है? भरतपुर में है, राजस्थान में है। और सरिस्का नेशनल पार्क ये भी भरतपुर में है, जो कि राजस्थान में पड़ता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एट की तरफ हम बढ़ते हैं। पद्म भूषण सम्मान प्राप्त करने वाले भारत के पहले पैरा एथलीट खिलाड़ी कौन बने हैं? ठीक है, तो सबसे पहले option A Bhavina Patel, option B Devendra, ठीक है, ऑप्शन सी अवनी और option D is a Pramod Bhagat. तो आपका ऑप्शन क्या होगा? B is a right answer, B is a right answer, Devendra. ठीक है, देवेंद्र होंगे। अच्छा, पद्म पुरस्कार विजेताओं की घोषणा किस दिन की जाती है? पद्म पुरस्कार विजेताओं की घोषणा किस दिन की जाती है? तो आपका सभी का आंसर सही आ रहा है, गणतंत्र दिवस पर। बिल्कुल सही आंसर, बिल्कुल सही आंसर। पद्म पुरस्कार किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? सभी को पता होगा, माननीय राष्ट्रपति के द्वारा। भारत का पहला सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न क्या है? भारत रत्न है। क्या है आपका? भारत रत्न है। ठीक है, सर्वोच्च सम्मान हमारे लिए।
Question number fact number next, Padma पुरस्कार विजेता के कितने रुपए नगद राशि प्रदान की जाती है? और याद रखिएगा, कोई भी पद्म पुरस्कार, किसी भी मतलब पुरस्कार में जब भी हम पद्म से बात करें तो इसमें कोई भी नगद राशि नहीं दी जाती है, ठीक है। Question number nine, carbon neutral खेती के लिए तरीकों का शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? Haryana option A, option B Bihar, option C Kerala, option D is a UP. तो right answer Kerala is a right answer, ठीक है। यह सबसे पहले कार्य राज्य है जिसने कार्बन न्यूट्रल खेती के तरीकों को शुरू किया है, ठीक है। फैक्ट की तरफ बढ़ते हम, ठीक है। कार्लिया टम उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? केरल, ठीक है। कारवा पार्क भी केरल में है, ठीक है। केरल राज्य के चलचित्र अकादमी का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो जीत वाल बाल कृष्ण को, जीत बाल कृष्ण को। Question number ten, unfilled barrels India oil story नामक किसकी पुस्तक है? तो आपका option A is Richa Mishra, option D is Jimmy Soni, option C Sumitra Chauhan, option D is Subira Prasad. तो आपका आंसर राइट आंसर ए, ठीक है, ऋचा मिश्रा है। Option A is right answer. Important question की तरफ हम बढ़ते हैं। मानो, ठीक है, अमाशय में कौन सा अम्ल पाया जाता है? सभी को पता है, देखिए सभी लोग आंसर दे रहे हैं, एच सी एल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप नोट कर लीजिएगा इसको, ठीक है। असम का प्राचीन नाम कामरूप है, क्या है? कामरूप, ठीक है, असम का प्राचीन नाम। क्वेश्चन नंबर थर्ड, ऑस्कर पुरस्कार जीतने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? भानु अय्या, ठीक है। राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? उपराष्ट्रपति होता है, ठीक है। हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु हो पाई जाती है? तो आप सभी को पता है, देखिए जैसा कि कमेंट बॉक्स में आ रहा है, तो धातु लोहा होता है, ठीक है। तो I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। ज़्यादा से ज़्यादा आप इसको शेयर करेंगे, लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट।